नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आज का खास LOVE TIP. आज होली का पर्व है और आप सबको होली की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। खूब रंग गुलाल खेलिए, लेकिन शारीरिक दूरी बना करके खेलिए। कोरोना का अटैक फिर से एक बार बढ़ रहा है। आप सब सुरक्षित रहें, प्रसन्न रहें, ऐसी हम ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं। आप सबके साथ एक यात्रा का हम शुभारंभ करने वाले हैं। यह यात्रा 25 मई से आरंभ होकर के 1 जून तक चलेगी। सात रात आठ दिन की ये यात्रा बद्रीनाथ और केदारनाथ धाम और बहुत सारे स्थानों को कवर करेगी। इस यात्रा के दौरान हर रात कुछ न कुछ विशेष ज्योतिषीय अनुष्ठान, पूजा, मंत्र जाप, तंत्र क्रिया, कुछ बहुत सारी चीज़ें हम करने जा रहे हैं। आप लोग के साथ ये यात्रा हम 25 मई को आरंभ करेंगे। दिल्ली से यात्रा आरंभ होगी, आप लोग को दिल्ली तक आना होगा। कोई भी आ सकता है, हम आपका स्वागत करेंगे। तो बहुत समय है, अभी विचार कर लें आप, अगर आना चाहें तो हम आपका हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आइए दिनांक 29 मार्च का हम आपको LOVE TIP बताते हैं। दाहिने हाथ के अंगूठे पर यहाँ अंदर की तरफ से थोड़ा सा शहद लगाकर और इंडेक्स फिंगर से उल्टे हाथ के रगड़ना है। इसी दौरान तीन बार अपने पति या पत्नी, प्रेमी या प्रेमिका का नाम लेना है। बस करते जाएं, शुभता मिलता जाएगा। परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना, आप सबके जीवन में प्रेम का रस हमेशा यूं ही बरसता रहे। आप सब खूब आगे बढ़ें, जिंदगी में एक कदम बढ़ाते रहें, शुभता आपको मिलती रहे। आइए आगे बढ़ते हैं और अब बताते हैं आज की तीन लकी राशियों के नाम। नंबर तीन पर आज की लकी राशि है धनु राशि। नंबर दो पर आज की लकी राशि है सिंह राशि। नंबर एक पर आज की लकी राशि है कुंभ राशि। धनु, सिंह, कुंभ, आप तीनों को हार्दिक शुभकामनाएं। आज आप परम पावन भाग्यशाली हैं। आज तीन सावधान होने वाली राशियों में नंबर एक पर वृषभ राशि, सावधान रहें। नंबर दो पर कन्या राशि, सावधान रहें। नंबर तीन पर मकर राशि, सावधान रहें। आप तीनों को सावधानी बरतने की आवश्यकता है। खासतौर पर रंग गुलाल खेलते समय स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। ड्रिंक आदि करके वाहन न चलाएं तो बेहतर रहेगा, नहीं तो कहीं ना कहीं दुर्घटना की संभावनाएं बनती हुई दिखाई देती हैं। अगर ऐसा होता है तो एक बार जन्मांक विश्लेषण भी आप जरूर करवाइएगा। कुंडली आपको कम से कम आगाह कर देती है कि हाँ, आपका वक्त ठीक नहीं है, थोड़ा सा अपना ख्याल रखें आप। यही जानकारी लेकर के मैं इसीलिए उपस्थित होता हूं जिससे आप लोग को आने वाले समय से पहले ही हम आगाह कर सकें।
तो चलते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप लोग अपना प्यार बनाए रखेंगे। मुंबई और पुणे वाले अब हम पहुंचने ही वाले हैं मुंबई पुणे, तो आप लोग को बस केवल हमारे साथ कनेक्टेड रहना होगा। आपका हम हमेशा ख्याल रखेंगे, आप हमारा ख्याल रखिए और आप लोग अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिए, और क्या कह सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और विदा लेते हैं आप लोगों से। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अपॉइंटमेंट ले सकते हैं गाज़ियाबाद, मुंबई, पुणे, भोपाल 23-24 अप्रैल को। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you अपने प्यार के लिए। नमस्कार, श्री राधे।